मैं तो लोगों को यही कहूंगा कि जोगी जी क्या चाहते थे क्या नहीं चाहते थे जोगी जी खुद ही उन बातों को अपनी आत्म कथा सपनों के स्वधागर में लिखके गए है इसमें स्पष्ट है कि जोगी जी क्या चाहते थे क्या नहीं चाहते थे उनके पुत्र होने के नाते मेरे लिए ये चुनाव महत्वपूर नहीं है मेरे लिए महत्वपूर है पुत्र धर्म का निर्वान करना और अगर मेरे पिता जी की आप उस तक पढ़ेंगे तो उनका जो अन्तिम अध्याय था जीवन का वो चतिस गड़ में स्वराज लाने के लिए समर्पित्था वे चाहते थे कि चतिस गड़ के सभी फैसले चतिस गड़ के धर्ती में चतिस गड़ के लोग ही करें हर चीज के लिए हमको दिल्ली ताकने की जरुवत ना पड़ें अब ये जो उनका धूरा सपना है उनके पुत्र होने के नाते मुझे इसको साकार करने का दायत्व निभाना है